नमस्ते दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। भारत के पश्चिमी राज्य गुजरात के मध्य में अत्यधिक ऐतिहासिक महत्व और गहन आध्यात्मिक ऊर्जा का स्थान है महात्मा गांधी का Sabarmati ashram, शांत साबरमती नदी और प्रतिष्ठित dandiyatra। ये तीन तत्व आपस में गहराई से जुड़े हुए हैं, जो स्वतंत्रता के लिए भारत के संघर्ष के सार और इसका नेतृत्व करने वाले व्यक्ति महात्मा गांधी की विरासत का प्रतिनिधित्व करते हैं। इस यात्रा में हम इनका परिचय करेंगे।
Shri Samarth Nana tours and travel Saswad आणि सावकारदादा प्रतिष्ठान वाघापूर यांच्या वतीनं आपणा सर्वांचं गां- अं, गांधीनगर अहमदाबादच्या Sabarmati आश्रमामध्ये हार्दिक स्वागत. Sabarmati ashram हा असा आश्रम आहे की ज्या ठिकाणी स्वातंत्र्य लढ्यामध्ये महात्मा गांधीजींचे निवासस्थान होतं. एक निवासस्थान होतं वर्ध्याजवळ सेवाग्रामला आणि दुसरं महाराष्ट्रात होतं साबरमतीला. त्या साबरमतीचं वैशिष्ट्य असं आहे की जर तुम्ही आतमध्ये गेला तर स्वातंत्र्य लढ्यात वापरलेल्या विविध वस्तू, त्यांचं सुंदर संग्रहालय ते तुम्हाला अगदी व्यवस्थित पाहायचंय. त्याच्यानंतर एका बाजूला चरखा होता ना बापूजींचा, तो चरखा ठेवलेला आहे, त्यावेळच्या वस्तू आहेत ते पहा. आणि सहजच जर डोकावलं शेजारी तर शेजारी साबरमती नावाची नदी आहे की ज्या आश्रमाचं नाव आहे साबरमती, तिच्या नावाचीच अहमदाबादहून जाणार ती सगळ्यात चांगली नदी आहे. त्या Sabarmati आश्रमाचं अजून एक वैशिष्ट्य आहे की पूर्वी इंग्रजांनी स्वातंत्र्याच्या अगोदर मिठावर कर लादला होता बघा, बरोबर ना. त्या मिठाचा, मिठाचा जो कर आहे त्याला विरोध करायला गांधीजींनी, सरोजिनी नायडू, अ, विनोबा भावे, महात्मा गांधी यांनी काय केलं होतं, साबरमतीपासून दांडीपर्यंत ती दांडी यात्रा काढली होती, मिठाचा कर रद्द करावा म्हणून.
Sabarmati ashram Gujarat के ahmedabad में साबरमती नदी के तट पर स्थित महात्मा गांधी का Sabarmati ashram सादगी और आत्मनिर्भरता के उन आदर्शों का जीवंत प्रमाण है जिनका गांधीजी ने जीवन भर समर्थन किया। 1917 में स्थापित यह आश्रम भारत के स्वतंत्रता आंदोलन का केंद्र बन गया। सतत जीवन की दृष्टि से बनाया गया यह आश्रम आज भी अपने मूल स्वरूप में खड़ा है। इसमें स्पार्टन आवासों का एक समूह, एक प्रार्थना स्थल और एक संग्रहालय शामिल है जिसमें गांधीजी के निजी सामान हैं, जिनमें उनका प्रतिष्ठित चरखा और पत्र शामिल हैं। पर्यटक यहाँ गांधीजी द्वारा प्रचारित सादगी और आध्यात्मिकता के माहौल में डूब सकते हैं, जिससे यह उन लोगों के लिए एक तीर्थ स्थल बन जाता है जो भारत के स्वतंत्रता संग्राम की जड़ों से जुड़ना चाहते हैं। पवित्र जल साबरमती नदी आश्रम के साथ साथ बहती साबरमती नदी भारत के इतिहास में अपना विशेष महत्व रखती है। अपनी भौतिक सुंदरता से परे यह उस आध्यात्मिक शुद्धि का प्रतीक है जिसे महात्मा गांधी ने स्वतंत्रता संग्राम से जोड़ा था।
गांधी जी ने स्वतंत्र भारत की अपनी खोज में आंतरिक स्पष्टता और शांति की तलाश में साबरमती नदी के तट पर प्रसिद्ध रूप से उपवास और ध्यान किया। हाल के वर्षों में साबरमती नदी को पुनर्जीवित और साफ करने के प्रयास किए गए हैं। इसे एक संपन्न पारिस्थितिकी तंत्र और ahmedabad में मनोरंजन के लिए एक केंद्र बिंदु में बदल दिया गया है। नदी तट का विकास न केवल शहर की सुंदरता को बढ़ाता है बल्कि इसके ऐतिहासिक महत्व को भी दर्शाता है। स्वतंत्रता मार्च, dandiyatra। dandiyatra, जिसे नमक मार्च के नाम से भी जाना जाता है, भारत के स्वतंत्रता संग्राम में सबसे प्रतिष्ठित क्षणों में से एक है। 1930 में महात्मा गांधी और समर्पित अनुयायियों के एक समूह ने sabarmati ashram से अरब सागर के किनारे स्थित तटीय गांव दांडी तक 240 मील की यात्रा शुरू की। उनका मिशन समुद्र से अपना नमक बनाकर ब्रिटिश नमक एकाधिकार का विरोध करना था। इस शांतिपूर्ण विरोध ने देश और दुनिया का ध्यान खींचा। इसने अहिंसक प्रतिरोध और सविनय अवज्ञा की शक्ति का प्रदर्शन किया। dandiyatra भारत की स्वतंत्रता की खोज में एक महत्वपूर्ण मोड़ साबित हुई, जिससे अंततः ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन का अंत हुआ। महात्मा गांधी का sabarmati ashram, साबरमती नदी और ऐतिहासिक dandiyatra भारत की आज़ादी की लड़ाई, सादगी और आत्मनिर्भरता के सिद्धांतों और अहिंसा की परिवर्तनकारी शक्ति के स्थायी प्रतीक के रूप में खड़े हैं। इन स्थलों पर जाने से न केवल भारत के अतीत की झलक मिलती है बल्कि उन मूल्यों की गहरी समझ भी पैदा होती है जो आज भी राष्ट्र को आकार दे रहे हैं। जैसे ही हम महात्मा गांधी की विरासत पर विचार करते हैं, शांति, सच्चाई और न्याय का उनका संदेश हमेशा की तरह दृढ़ता से गूंजता है।
भारतातील प्रसिद्ध पर्यटन ठिकाणी जाण्यासाठी Shri Samarth Nana tours व ट्रॅव्हल्स सासवडला संपर्क करा. मोबाईल नंबर नऊ सात तीन शून्य चार चार पाच चार शून्य नऊ.
यह वीडियो हमें Shri Samarth Nana Tours सासवड के सौजन्य से प्राप्त हुआ है। हमारा चैनल उनका आभारी है। दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक शेयर कीजिए और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि हमारे नए अपलोडेड वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। यह वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद।